नमस्कार, आप देख रहे हैं target with Alok online institute और मैं हूँ विवेक मिश्र। 8 PM news bulletin में सबसे पहले हेडलाइंस पर एक नज़र। देश की पहली अंडर वाटर टनल बनाने की तैयारी में भारत सरकार, अरुणाचल प्रदेश की सीमा तक सेना की पहुँच होगी आसान। संयुक्त राष्ट्र के पचहत्तरवें स्थापना दिवस पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का होगा संबोधन। सुरक्षा परिषद में अस्थायी सदस्य के बाद पहली बार व्यापक सदस्यता को करेंगे संबोधित। तो चलिए बड़ी खबरों के साथ बुलेटिन की शुरुआत करते हैं। भारत चीन तनाव के बीच केंद्र सरकार ब्रह्मपुत्र नदी के नीचे चीन से भी लंबी 14 किलोमीटर की सुरंग बनाने की तैयारी में है। माना जा रहा है कि इस टनल से अरुणाचल प्रदेश की कनेक्टिविटी देश के अन्य हिस्सों से और मजबूत हो सकेगी। हाल ही में केंद्र सरकार ने ब्रह्मपुत्र नदी के नीचे चार लेन वाली अंडर वाटर टनल यानी सड़क सुरंग के निर्माण कार्य को स्वीकृति दिया है। माना जा रहा है कि टनल का निर्माण कार्य साल के अंत में शुरू हो जाएगा। केंद्र सरकार के उच्च स्तरीय सूत्रों के हवाले से खबर मिली है कि इस खास सुरंग को ब्रह्मपुत्र नदी के नीचे गोहपुर से नुमालीगढ़ तक बनाया जाएगा। चार लेन वाली इस सुरंग में दो ट्यूब्स के अंदर 70 से 80 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से वाहनों को चलाया जा सकता है। इस सुरंग से अरुणाचल प्रदेश से लगने वाली सीमा तक भारतीय सेना अपने वाहनों, रसद और सामरिक वस्तुओं की आपूर्ति कर सकेंगे। तीन चरणों में पूरी होने वाली यह परियोजना national highways and infrastructure development corporation और अमेरिकन कंपनी लुइस बर्जर के सहयोग से पूरा किया जाएगा। इसकी डिजाइन में सुरक्षा के कड़े मानकों को रखा गया है ताकि किसी भी प्रकार से इसके अंदर पानी न जाने पाए। इसके अलावा वेंटिलेशन सिस्टम, आग से बचाने वाले सुरक्षा तंत्र, फुटपाथ, ड्रेनिंग सिस्टम और इमरजेंसी एग्जिट जैसे महत्वपूर्ण सुरक्षा उपाय भी किए जाएँगे। प्रोजेक्ट के पूरा होने पर यह टनल ऐसी पहली सुरंग होगी जिसे नदी के नीचे बनाया गया। हालाँकि अभी तक प्रोजेक्ट की लागत को लेकर कोई भी आधिकारिक बयान नहीं आया है। संयुक्त राष्ट्र के पचहत्तरवें स्थापना दिवस के अवसर पर आज भारतीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी डिजिटल माध्यम से संयुक्त राष्ट्र आर्थिक एवं सामाजिक परिषद के उच्च स्तरीय सत्र को संबोधित करेंगे। 16 जुलाई को विदेश मंत्रालय ने कहा था कि 17 जुलाई को संयुक्त राष्ट्र आर्थिक एवं सामाजिक परिषद के समापन सत्र को संबोधित करेंगे। इस मौके पर उनके साथ नॉर्वे के प्रधानमंत्री और संयुक्त राष्ट्र महासचिव एंटोनियो गुटेरिस भी शामिल होंगे। आपको बता दें कि संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के गैर अस्थायी सदस्य के रूप में भारत को निर्विरोध चुने जाने के बाद भारतीय प्रधानमंत्री पहली बार संयुक्त राष्ट्र की व्यापक सदस्यता को संबोधित करेंगे। गौरतलब है कि भारत संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के अस्थायी सदस्य के रूप में 2021-22 सत्र के लिए निर्वाचित हुआ है। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के इस सत्र का विषय covid19 के बाद बहुपक्षीयता है।
इस सत्र में सरकार, निजी क्षेत्र, नागरिक संस्थानों और शिक्षाविदों सहित विविध समूहों के उच्च स्तरीय प्रतिनिधि शामिल होंगे। एक अनुमान के मुताबिक इस सत्र में विचार रखा जा सकता है कि हम कैसा संयुक्त राष्ट्र चाहते हैं। एक बयान के मुताबिक covid19 महामारी के दौर में इस सत्र में बहुपक्षीयता व्यवस्था को आकार देने से जुड़े महत्वपूर्ण कारकों और मजबूत नेतृत्व, प्रभावी अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं और व्यापक सहभागिता के जरिए वैश्विक एजेंडे को मजबूत बनाने के रास्तों पर ध्यान दिया जाएगा। और अब अंत में चलते चलते कुछ अन्य महत्वपूर्ण खबरों पर नजर डालते हैं जिनका सीधा सरोकार आपकी परीक्षाओं से होगा। dudhava tiger reserve में निरीक्षण के दौरान वन विभाग के विशेषज्ञों द्वारा एक दुर्लभ आर्किड प्रजाति यूलोफिया ओबडुसा को पुनः पाया गया। इसको ग्राउंड आर्किड के रूप में भी जाना जाता है। भारत में इस प्रजाति को पहली बार साल 1902 में उत्तर प्रदेश के पीलीभीत में खोजा गया था। इस प्रजाति को IUCN के रेड लिस्ट यानी गंभीर रूप से संकटग्रस्त श्रेणी में रखा गया है। इस प्रजाति को साल 2008 में बांग्लादेश द्वारा पहली बार बांग्लादेश में खोजा गया था। प्रत्येक वर्ष 17 जुलाई को विश्व इमोजी दिवस मनाया जाता है। इसकी शुरुआत साल 2014 में की गई थी। विश्व इमोजी दिवस की शुरुआत ऑस्ट्रेलिया के जेरेमी बर्ज ने किया था। जेरेमी बर्ज एक इमोजी इतिहासकार हैं। आपको बताते चलें कि इमोजी जापानी भाषा का एक शब्द है। इमोजी वेब पेज और मैसेज में प्रयोग किया जाने वाला छोटा चित्र होता है। यह चित्र आमतौर पर चेहरे के हाव-भाव, वस्तुओं, जगह, मौसम और पशु पर आधारित कई श्रेणियों में होते हैं। इसका प्रयोग सबसे पहली बार जापान में साल 1999 में किया गया था, जो 2010 तक पूरे विश्व भर में प्रसिद्ध हो गया। विश्व का पहला इमोजी साल 1999 में जापान के शिगेताका कुरीता ने बनाया था। भारत में भी इसका प्रयोग सोशल मीडिया और अन्य जगहों पर बहुतायत मात्रा में किया जाता है। 16 जुलाई को भारत और भूटान ने पश्चिम बंगाल के जयगान और भूटान के पसाखा के बीच एक नया व्यापार मार्ग खोला। इस भूमिगत मार्ग से औद्योगिक कच्चे माल और पसाखा औद्योगिक स्टेट के लिए माल ले जाने में मदद मिलेगी। यह मार्ग व्यापार को बढ़ावा देने के साथ साथ वाहनों के आवागमन को भी कम करेगा। आपको बताते चलें कि हाल ही में भारत ने भूटान के येती क्षेत्र में सड़क बनाने का प्रस्ताव दिया था, जिस पर चीन ने हाल ही में अपना दावा भी किया। यह सड़क भारत में अरुणाचल प्रदेश के तवांग तक जल्दी पहुंचाने में मदद करेगा। यह सड़क गुवाहाटी और तवांग के बीच की दूरी को 150 किलोमीटर तक कम कर देगा। ट्यूनीशिया के प्रधानमंत्री इलियास फाखफाख ने 15 जुलाई को अपने पद से इस्तीफा दे दिया। इस्तीफे की वजह उन्हें अपने पद का दुरुपयोग बताया जा रहा है। उन्होंने पद पर रहते हुए एक कंपनी में शेयर खरीदा था। इन्हीं आरोपों के कारण उन्हें इस्तीफा देना पड़ा। दरअसल प्रधानमंत्री का एक कचरा निस्तारण कंपनी में शेयर था और उसी कंपनी को एक दशमलव पाँच करोड़ यूरो का सरकारी ठेका भी मिला हुआ था, जिसमें सरकार के मिले होने का आरोप लग रहा था। ट्यूनीशिया में राजनीतिक अस्थिरता ऐसे समय पर आया है जब देश covid19 की वजह से हुए लॉकडाउन के बाद भारी आर्थिक और सामाजिक संकट झेल रहा है। भारत के निर्वाचन आयुक्त अशोक लवासा को एशियन विकास बैंक यानी एडीबी का नया उपाध्यक्ष चुना गया। वह 31 अगस्त को दिवाकर गुप्ता की जगह अपना पदभार संभालेंगे। पूर्व आईएएस अधिकारी लवासा जनवरी 2018 में चुनाव आयुक्त नियुक्त किए गए थे। निर्वाचन आयोग के गठन के बाद लवासा दूसरे ऐसे व्यक्ति हैं जो अपना कार्यकाल पूरा किए बिना ही दूसरे जगह नियुक्त किए गए। इससे पहले साल 1973 में मुख्य निर्वाचन आयुक्त नागेंद्र सिंह को कार्यकाल समाप्ति के पूर्व ही अंतर्राष्ट्रीय अदालत में जज बनाया गया था। आपको बताते चले कि एडीबी एक क्षेत्रीय विकास बैंक है जिसकी स्थापना साल उन्नीस में किया गया। इसका मुख्यालय मनीला, फिलीपींस में है और इसके वर्तमान अध्यक्ष मात्सुगु अस्कवा हैं। संयुक्त राष्ट्र ने हाल ही में खाद्य सुरक्षा एवं पोषण स्थिति report, the state of food security and nutrition in the world report 2020 जारी किया। इस रिपोर्ट के अनुसार भारत में कुपोषितों की संख्या में कमी दर्ज की गई है। रिपोर्ट में आगे कहा गया कि एशिया महाद्वीप की दो सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था भारत और चीन में कुपोषितों की संख्या में कमी आई है। वहीं एशिया में भूखों की संख्या भी सबसे ज़्यादा है, लेकिन भूखों की संख्या अफ्रीका में तेजी से बढ़ रही है। रिपोर्ट में आगे कहा गया कि भारत में पिछले एक दशक में अल्पपोषित लोगों की संख्या में छः करोड़ की कमी आई है। साथ ही बच्चों में छोटी हाइट की समस्या भी कम हुई है, लेकिन इस दौरान देश के वयस्कों में मोटापा बढ़ा है। भारत में अल्पपोषित लोगों की संख्या साल 2005-6 में 24.94 करोड़ थी, जो घटकर 2018-19 में 18.92 करोड़ हो गई है। यानी आबादी के हिसाब से अल्पपोषितों की संख्या 21.7 फीसदी से घटकर 14 फीसदी पर आ गई है। फिलहाल 8 पीएम न्यूज़ के इस बुलेटिन में बस इतना ही। हमारा वीडियो कैसा लगा हमको ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करिए, दोस्तों के साथ शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपनी तैयारी को एक नई दिशा देने के लिए जुड़े रहिए target with Alok online institute से। मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।